नमस्ते। नवरात्रि के आठवें दिन की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आठवां दिन माने अष्टमी किस देवी को समर्पित है, देवी के रूप और मंत्र के पीछे क्या ज्ञान है, उसकी आज हम चर्चा करेंगे। इसी तरह से हमारे संस्कृति पर आधारित जीवन शैली और जीवन कौशल्य, जिसको हम लाइफ स्किल्स कहते हैं अंग्रेजी में, मैंने इस चैनल पर कुछ वीडियोस पोस्ट किए हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि समय-समय पर आपको इसके नोटिफिकेशंस आते रहें। नवरात्रि का त्योहार नौ रात का है। नव माने नौ और नव का और एक अर्थ है नित्य नूतन। ऐसे कहते हैं गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी, नवरात्रि के जो पहले तीन दिन हैं वो तमोगुण को समर्पित है और उस तमोगुण से उभरने के लिए हम दुर्गा के तीन विविध रूपों का पूजन करते हैं। बाद के तीन दिन जो है वो रजोगुण को समर्पित है और रजोगुण से ऊपर उठने के लिए हम देवी लक्ष्मी की आराधना करते हैं। और आखिरी जो पड़ाव है तीन दिन, वो सतोगुण की वृद्धि हो, जीवन में कार्य सिद्धि हो, इसलिए देवी सरस्वती को समर्पित है। और ये आखिरी तीन दिनों में आज का दिन है अष्टमी, आठवां दिन, और अष्टमी है समर्पित देवी महागौरी को। महागौरी, महागौरी का अर्थ है महा माने विशाल और गौरी, गौर माने सफेद, शुभ्र, सतेज कांति युक्त। तो गौरी माने क्या? जो विशाल है, जो हमको छोटेपन से विशालपन में ले जाए, विशालता में ले जाए जीवन को। The one who shows us life from the broader perspective, that element, that goddess is Devi Mahagauri. Devi Mahagauri का साधना मंत्र है ओम देवी महागौरे नमः। ये मंत्र का उच्चारण करके, जाप करके अस्थिर मन में स्थिरता आने लगती है, अशुभ विचार हटकर शुभ विचार मन में रहने लगते हैं। और महागौरी देवी का ध्यान मंत्र है,
श्वेते वृषे समारूढा श्वेताम्बरधरा शुचिः। महागौरी शुभं दद्यात् महादेव प्रमोददा।
इस ध्यान मंत्र में कहते हैं श्वेते वृषे समारूढ़ा, इस रूप में देवी का वाहन है सफेद बैल। और देवी के वस्त्र क्या है? बोलते हैं सफेद शुभ्र वस्त्र परिधान किए हुए है देवी इस रूप में। जो शुचि है, जो शुचिर्भूत है, जो जीवन में शुभ्रता लाए, सतेज कांति लाए, सत्व की वृद्धि करे और जीवन में मंगलदायी है, वो है देवी महागौरी। इसलिए देवी से प्रार्थना करते हैं, बोलते हैं महागौरी शुभम दद्यात महादेव प्रमोददा। क्या अर्थ है इसका? इतना सुंदर अर्थ है इसका कि देवी से हम क्या मनोकामना करते हैं, ये देवी शुभदाई है और महादेव को भी मोद देने वाली देवी है ये। ऐसे कहते हैं कि मोद माने आनंद और प्रमोद माने प्रकृष्ट आनंद। हर एक कण कण में बसा हुआ जो आनंद है वो है प्रमोद। तो ऐसा क्या है कि महादेव को भी ये महागौरी आनंद देती है, आनंददायी है। तो कहानी ऐसी है कि जब कालरात्रि पिछले रूप में हमने देखा, कालरात्रि ये प्रकृति का, निसर्ग का, दैवत्व का एक रौद्र रूप है। देवी अगर देखते हैं तो उसमें धवल नहीं है, उस रूप में है कृष्ण, माने क्या, पूरी कांति उनकी काली है, इसलिए उनको कहते हैं कालरात्रि। और देखते कालरात्रि और महागौरी ये दोनों देवी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जैसे कालरात्रि जीवन से अंधकार मिटा दिया तो अगला रूप देवी ने ले लिया सतेज सफेद शुभ्र कांति वाली देवी, और वो है महागौरी। ऐसे कहानी में बोला गया है कि जब कालरात्रि का रूप रूप लेके देवी जब बैठी तो काफी विकराल रूप था ये, तो भक्तों में भी थोड़ा भय पैदा हुआ उस देवी के रूप को देखकर। तो देवी ने ब्रह्मदेव से यह आराधना की, मांग की कि मेरे भक्तों को मैं भयभीत नहीं देख सकती इस तरह से, तो मुझे अपने स्वरूप में ले आइए। तो ब्रह्मदेव ने उनको एक छोटा सा उपाय बताया। उन्होंने कहा कि वो मानसरोवर में जाकर अगर एक डुबकी लगाए, देवी फिर से पूर्ववत अपने स्वरूप में आ सकती है। तो देवी गई, कालरात्रि देवी गई ऐसे कहते हैं। फिर वो मानसरोवर में एक डुबकी लगा के आ गई और वो डुबकी लगाने से जो देवी बाहर ऊपर आई वो है महागौरी। महा माने विशाल, जो हमें विस्तार की ओर ले जाए। हम हमारे संस्कृति में देखते हैं फीमेल्स को स्त्री कहते हैं। स्त्री माने क्या? जो विस्तार की ओर ले जाए, जो छोटेपन में फंसे हुए मन को विशालता में ले जाए, वो स्त्री। स्त्री ये शब्द आया है विस्तृत शब्द से, और महागौरी ये विस्तृतता देने वाली देवी है। नालपे सुखम अस्ति बोलते हैं, छोटेपन में सुख नहीं है। जीवन को विशाल दृष्टिकोण में देखना ही माने महागौरी के उस रूप को वंदन करने जैसा है। तो ये कहानी के ये ज्ञान क्या हो सकता है कहानी के पीछे? तो बोलते हैं कि मन सरोवर में डुबकी लगाई माने क्या? वो मन, पानी माने अप, जिसको प्रेम भी कहते हैं, मन जब प्रेम में डूब जाए चर चर के प्रति, प्रकृति के प्रति, मनुष्य पशु पक्षियों के प्रति, तो वो मन में भी मेल नहीं रहता, कोई कालापन नहीं रहता वहां पर। तो जीवन में शुभ्रता आए प्रेम की, अपनेपन का सफेदी ले आता है जीवन में। तो महागौरी का रूप हमें यही दर्शाता है कि कोई पराया नहीं है, प्रेम संबंध सभी के साथ होने चाहिए। विस्तृत रूप से जीवन को देखना ही महागौरी का पूजन करने योग्य है। इसी तरह से और एक कहानी है जिसमें ऐसे कहा गया है कि देवी में शुभ्रता आई कैसे। जब काल रात्रि के रूप में थी, ऐसे बोलते सालों साल तपस किया उन्होंने, तो बोलते हैं काफी सारे धूल जम गए उनके ऊपर, देवी और भी विकराल रूप में आ गई। तो बोलते शिवजी के सानिध्य में आकर शिवजी के जटा से जो गंगा निकली, वो गंगा में स्नान करके काल रात्रि से अगला रूप आ गया महागौरी। विशालता में ले जाने वाली शुभ्रता, सतेज कांति, तेज, ओज माने महागौरी। Devi Mahagauri का रूप यदि हम देखते हैं तो वो चतुर्भुज है, चार भुजाएं हैं उनकी। एक हाथ में, एक भुजा में त्रिशूल धारण किए हुए हैं, दूसरी भुजा में डमरू थामे है वो, तीसरे में अभय मुद्रा, चौथे में वरद मुद्रा है देवी की। तो इसका अर्थ क्या है? बोलते त्रिशूल धारण किया है उन्होंने। तमोगुण, रजोगुण और सतोगुण, तीनों गुणों को वश में रखने वाली देवी है महागौरी देवी। और ये त्रिशूल का और एक अर्थ बनता है, तीन जो काल होते हैं, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल, इन तीनों कालों के परे ले जाने वाली जो देवी है वो है महागौरी देवी। दूसरे हाथ में कहते हैं डमरू है। डमरू किसका प्रतीक है? डमरू माने अनंत, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं इन्फिनिटी। जैसे महागौरी, मैंने कहा था महागौरी हमें ले जाती है विशालता की ओर, और अनंत ही विस्तृत है, विशाल है, तो विशालता में स्थित करना ही डमरू हाथ में धारण करने का प्रतीक है। और अपने भक्तों के प्रति अभय मुद्रा और वरद मुद्रा में स्थित है सफेद बैल पर Devi Mahagauri. यदि हम देखते हैं Devi Mahagauri का पहला रूप देवी का, वो है कालरात्रि। कालरात्रि रात्रि में है वो, और काला स्वरूप है वो देवी का। प्रकृति में भी एक अंधकार है। एक बार गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी ने बहुत उत्तम प्रश्न पूछा था। उन्होंने पूछा था कि दिन में ज्यादा दिखता है हमको या रात में? करीब करीब सभी लोगों ने उत्तर दिया था कि जिन दिन में ज्यादा दिखता है। तो गुरुदेव ने कहा हमें रात में ज्यादा दिखता है, क्योंकि जो तारे सितारे हमको दिन में नजर नहीं आते, दूर दूर तक जो कोसों दूर है हमसे, वो भी हमें रात में दिखते हैं। सृजन भी कई बार रात में होता है। माँ के गर्भ में हम होते हैं, वो अंधकार से उजाले में लाने की प्रक्रिया ही माने काल रात्रि से अगला रूप महागौरी। ये दोनों देवी एक दूसरे के विपरीत लगते हैं हमको, पर वो अपने आप में परिपूर्ण है। मानो जैसे दो पहलू है एक सिक्के के।
कालरात्रि अपने आप में पूर्ण है, जो रौद्र रूप से हमें सिखाती है अंधकार को कैसे मिटाना है। और देवी महागौरी अपने आप में पूर्ण है, जो हमें दर्शाती है, सिखाती है कि सफ़ेद, शुभ्र, सरल, तरल, सहज जीवन कैसे जीना है, अपनेपन से, प्रेम से जीवन कैसे जीना है। महागौरी का हमारे शरीर में स्थान है सहस्त्रार चक्र पर, जहां पर कोई द्वैत नहीं है, कोई पराया नहीं है, सिर्फ आनंद है। इसलिए देवी को कहते हैं महादेव प्रमोदता, कि महादेव को भी आनंद देने वाली, सबके लिए कल्याणकारी, सबके लिए शुभदायी है ये देवी महागौरी। अष्टमी के दिन महागौरी का पूजन किया जाता है, जहां पर जीवन में मांग करते हैं लोग जीवन से अंधकार मिट जाए, मैल चला जाए और कांति सतेज हो, बुद्धि तीक्ष्ण हो, मन स्थिर हो और जीवन में विकास प्रकाश इसी तरह से बना रहे, बढ़ता रहे। तो आज हमने देखा देवी महागौरी के बारे में। कल का एक दिन बचा है जिसमें हम देखेंगे कल का दिन किस देवी को समर्पित है, उसके मंत्र और ज्ञान के पीछे क्या अर्थ है। तो आइए हम सब मिलकर देवी को मनपूर्वक वंदन करते हैं। जीवन से अज्ञान रूपी अंधकार मिट जाए, जीवन में ज्ञान रूपी रोशनी आए, परायापन मिटकर अपनापन में आए हम, कहीं पर भी दूजा भाव नहीं हो हमारे जीवन में, और हम सबके लिए आनंदमयी हो, कल्याणकारी हो हमारे विचार। यही हम प्रार्थना रखते हैं महागौरी के चरणों पर। ओम देवी महागौरै नमः।